नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राहुल जैफ, Legal Eagle चैनल में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज मैं जिस मैटर पे, जिस कंटेंट पे बात करना चाह रहा हूं वो एक बहुत सेंसिटिव मुद्दा है। मगर क्या होता है कि आप उसमें शुरू से ही गलती कर रहे होते हैं, बिल्कुल गलती कर रहे होते हैं, क्योंकि ये केस इतना ज़रूरी होता है, इतना इंपॉर्टेंट होता है कि असल में इसके अंदर जो अवरोधक, जो बैरियर्स आपके लिए तैयार किए जाते हैं, उसका रीज़न ये है कि आपको मेंटली हैरेस करना, हैरेस करके अंडर प्रेशर सिचुएशन में लाना और अंडर प्रेशर सिचुएशन में आने के बाद आपको इस केस के अंदर उलझा के रख देना कि आप कुछ कर ही नहीं पाए, क्योंकि आदमी यहां से भी टूटता है और यहां से भी टूटता है, जिसे हम दिल कहते हैं। तो दोस्तों, इस पूरे मैटर के अंदर, इस पूरे कंटेंट के अंदर जो आज समझने वाली बात है वो पूरी तरह से समझिएगा। अगर सामने वाली पार्टी आप पे झूठा प्रहार कर रही है तो उससे दुगनी रफ्तार से, दुगनी ताकत से आप अपने सच का प्रहार कीजिए, अगर आप सच्चे हैं और आपकी सामने वाली पार्टी झूठी है तो। वैसे तो ये जो वीडियो है हस्बैंड वाइफ दोनों के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है अगर आप दोनों इस मैटर पे सोच रहे हैं, पर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हस्बैंड्स के लिए, क्योंकि उनके साथ इसमें सबसे ज़्यादा जाती होती है। मैं आगे बढ़ूं इससे पहले बता देता हूं कि हमारे कुछ कोर्सेज होते हैं जो Legal Eagle की तरफ से चलाए जाते हैं, वो आपकी एजुकेशन को बढ़ाने के लिए होते हैं। आप इन केसेस में या किसी भी तरह के केसेस में एक कानूनी तरीके से अपने आप को परिपक्व कर सकें और अपने केसेस को जल्दी से जल्दी जस्टिफाई कर सकें यूनिक थीम ऑफ आइडियाज के साथ, तो आप इन्हें ज्वाइन कर सकते हैं। जैसे क्रैश कोर्स है जिसके अंदर आपको जो है इंस्टेंट रेमेडी की तरह एक बहुत अच्छा नॉलेज का एक पूरा बंच मिलता है और उसमें आप वो जान पाते हैं जो असली सूरत आपको पता ही नहीं है कानून के रूप में। ये इंडिविजुअली आप खुद प्रिपेयर करते हैं, इसमें सिर्फ आपको गाइडलाइंस मिलती हैं और आप खुद प्रिपेयर करते हैं। इसमें हमारी टीम का कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं होता है और मैं खुद उसमें इन्वॉल्व नहीं होता। अगर आपको हमारी टीम का इन्वॉल्वमेंट चाहिए इंडिविजुअली आपके केस के लिए, तो वहां पर फिर आता है मेन कोर्स। वहां पे हम एसोसिएट करते हैं आपके साथ और बहुत जल्दी और तेज़ी से रिजल्ट्स लाने की कोशिश करते हैं। बहुत लोगों को अब तक फ़ायदा हो चुका है और और लोगों को भी फ़ायदा हो रहा है। काफ़ी हद तक वो अपने केसेस में मजबूत हैं, सामने वाली पार्टी सरेंडर मोड पे आ चुकी है, आ, आ रही है, लगभग मतलब काफ़ी प्लस है। इसके बाद जो है लीगल रेमेडी के फॉर्म में अगर आपको बहुत जल्दी मुझसे कोई बातचीत करके अपना सलाह मशवरा करना है, अपनी कोई प्रॉब्लम सॉल्व करानी है और आप मुझसे बात करना चाहते हैं, तो इसके लिए आप इस दिए गए नंबर पर फ़ोन नहीं करेंगे, मैसेज कीजिएगा, कॉल्स नहीं उठाई जाती, सिर्फ मैसेज का मैसेज से ही जवाब मिलेगा और वहीं आपका अपॉइंटमेंट फिक्स होने के बाद आपको बाकायदा मुझसे बात करने के लिए मैं ही कॉल कर लूँगा, आपको कॉल करने की ज़रूरत नहीं है। अब मैं आ जाता हूँ सीधे मुद्दे पे।
देखिए दोस्तों, चाइल्ड कस्टडी एक ऐसा मैटर है, एक ऐसा मुद्दा है जहाँ पति को पूरी तरह से अमानवीय तरीके से, अमानुष तरीके से बकायदा तोड़ा जाता है, बिखेरा जाता है, तबाह किया जाता है। क्यों? कि इसके पीछे रीजन ये होता है कि जितना हैरेसमेंट पति का होगा उतनी जल्दी वो सेटलमेंट पे आएगा, उतनी जल्दी वो एलिमनी देगा, अपनी तरफ से पेशकश देगा, उतनी जल्दी वो मेंटेनेंस के अंदर, क्योंकि देखिए आप जो हैं वो पूरी तरह से मेंटली डिस्टर्ब हो जाते हैं। पत्नी चली गई जिससे कहीं ना कहीं अटैचमेंट रहता है, एकदम से धोखा सा होता है, यहाँ आके सीने में पत्थर सा फेंक देती है झूठे केस लगाकर, और उसी के साथ साथ बच्चे से अलग कर दिया, वो एक तबाही सी हो जाती है ज़िंदगी में, आदमी के जीवन में बवंडर सा आ जाता है, बिफराया हुआ फिरता है। वो ये भी सोचता है, क्योंकि फादर हमेशा ध्यान रखिए, आपने कई जगह पढ़ा और देखा भी होगा कि बच्चा जब माँ के मुंह में यानी कि पेट के अंदर जब पल रहा होता है तो वो कहीं ना कहीं बच्चा फादर के ज़िंदगी भर के लिए दिमाग में पलना शुरू कर देता है। मदर नौ महीने का करके उसको निकाल देती है, पर फादर जो है ज़िंदगी भर उस एक यहाँ पर जो अंदर का अंडाशय है वैसा एक यहाँ पर स्थिति बना लेता है और वो ज़िंदगी भर उस बच्चे को यहाँ पालता रहता है, वो यहाँ बढ़ता रहता है, उसके दिमाग में बढ़ता रहता है। तो फादर को हमेशा उसके फ्यूचर की टेंशन होती है, उसके और भी कई और करिकुलम एक्टिविटीज़ की टेंशन होती है, उसकी ग्रोथ की टेंशन होती है, उसके एजुकेशन की टेंशन होती है, वेलफेयर की टेंशन होती है। ये तमाशा है, ये तमाशा है अमिताभ बच्चन की मूवी से निकला हुआ कि मेरे पास माँ है या ममता ही बहुत बड़ी चीज़ होती है। नहीं साहब, ममता बहुत बड़ी चीज़ नहीं होती है। दोनों का इक्वल लॉ जस्टिफाई करता है रिलेशनशिप बच्चे के साथ। अब मैं मुद्दे पे आता हूँ। मुद्दा यह है कि आप चाइल्ड कस्टडी का केस क्यों डालते हैं? क्योंकि आपको आपके वकील साहब कहते हैं। रेमेडी क्यों नहीं मिलती? कितने लोग हैं जो पिछले कई सालों से चाइल्ड कस्टडी का केस लड़ रहे हैं, रेमेडी नहीं मिल रही। कई बार तो ये भी सुनने को मिलता है, चुटकुला बता रहा हूं आपको, ये चुटकुला ही है जो मेरे को मेरे को अगर पता है ये बात तो मैं जानता हूं कि ये चुटकुला ही आपको सुनाया जाता है कि जब आपका तलाक हो जाएगा, सारे सेटलमेंट हो जाएगा, तब कोर्ट आपको कस्टडी देगा, और वो भी मूड है कोर्ट का। साहब एक बार है ना उस आदमी की कॉलर पकड़ के पूछ लीजिए जो आपको ये कह रहा है कि अगर भाई ऐसा है तो मुझे एक बार तू कहीं लिखा हुआ दिखा दे, तेरी जबान पे तो मुझे भरोसा नहीं है। आप भरोसा करते भी नहीं है, पर मुसीबत यह है कि आप फिर भी वहीं पर अपनी गर्दन कटवाने रोज चले जाते हैं। एनीवेज, मैं बात ये कर रहा हूं कि चाइल्ड कस्टडी डालने से बेटर है कि आप दो काम महत्वपूर्ण कीजिए जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जिस पे आप फोकस नहीं करते। वो ये है कि जाते ही अगर आपका बच्चा आ, आपकी वाइफ के साथ चला गया तो उस वक्त आपको करना यह है कि कुछ दिन प्रयास करने हैं अपने बच्चे से मिलने के लिए। और ये तो ऑब्वियस है कि वहाँ पर जो वकील साहब बैठे हैं वो तो पूरी तरह से यही बंदिशें लगवाते हैं, नहीं फादर से नहीं मिलने देना, व्हाट्सएप ब्लॉक कर दो, वीडियो कॉल मत कराओ बच्चे से, मतलब बच्चे से मिलने ही नहीं देना, एक अमानवीय अमानुष चीज है। तो इसके अंदर आपको एक बहुत बेहतरीन काम करना है, वो है चाइल्ड कस्टडी के लिए हैबियस कॉर्पस लगाइए। अगर चार पांच बार आप चले गए हैं, बच्चे से मिलने नहीं दिया जा रहा, आपकी वाइफ भी और आपके ससुराल वाले भी, सब पे लगा दीजिए, सब पे लगा दीजिए, क्योंकि मिलकर ही चल रहा है ये संयुक्त उपक्रम, ये संयुक्त कार्यक्रम जो चल रहा है ये तो मिलकर ही चल रहा है। तो इसमें ऐसा नहीं है कि सिर्फ आपकी वाइफ ही परफॉर्म कर रही है। अरे भाई, इन केसेस में बहुत खतरनाक जो चीज़ है वो तो ये है कि असली जो अपराधी होते हैं वो तो लड़की के माँ बाप ही होते हैं। अगर लड़की के माँ बाप उसे इन गलत कामों में सपोर्ट करने की जगह अगर दामाद से कोई गलती हुई है तो बेटे की तरह उसका कान पकड़ के उसको दस बात सुनाकर या उसको छोटा मोटा पनिशमेंट देकर बाकायदा चीजें रिलैक्स कर सकते हैं। पर या तो उन्हें उसे दबाना है और या फिर उसे उन्हें तबाह करके बस अपना मोटा मोटा पैसा खींचना है, चाहे लड़की की जिंदगी खराब हो जाए। आप मान के चलिए कि खुद सर्वे कहता है, साइकोलॉजी वाले जो साइकेट्रिस्ट होते हैं वो खुद कहते हैं कि 80% लड़कियां विश्वास के लायक नहीं रहती झूठे केसेस करने के बाद। और आजकल लड़के इतने बेवकूफ़ नहीं रहे कि अगर दूसरी शादी लड़की करने जा रही है तो उसे जज नहीं करेंगे, क्योंकि अब ये फेमस हो चुका है। मुद्दे पे फिर आते हैं, ये बात यहाँ है कि आपका जो चाइल्ड कस्टडी का मैटर है उसके अंदर हैबियस कॉर्पस ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है। ये आपको कैसे होगा, किस तरह से होगा, ये अलहदा बात है। पहले मैं आपको लेकर आता हूँ सबसे ज़रूरी चीज़ पे। ये हाई कोर्ट में फाइल होता है और हाई कोर्ट में अगर आपको राहत नहीं मिलती है तो फिर आप सुप्रीम कोर्ट तक जा सकते हैं। ये किसी लोअर कोर्ट में फाइल नहीं होता है। हैबियस कॉर्पस का मतलब क्या होता है? बंदी प्रत्यक्षीकरण, हिंदी में इसका यही नाम बोला जाता है। इसके बाद आप इसके अंदर ये कहना चाह रहे हैं कि मेरे बच्चे को जो है बाकायदा किडनैप कर दिया गया है या बाकायदा मुझसे छीन लिया गया है और मुझे उसको सलामती से देखने के लिए बाकायदा मेरे सामने कोर्ट प्रस्तुत कराए और बाकायदा मेरे बच्चे को मुझे सौंपा जाए। देखिए, इसमें दो काम करे जाते हैं। देखिए, ये पक्की बात है कि अगर पत्नी भी आपकी अपने बच्चे से नहीं मिलने दे रही है तो वो एक तरीके से बंदी ही है। मुझे क्या पता मेरा बच्चा किस हाल में है, तो ये जस्टिफाई करने के लिए अपना दिमाग मत दौड़ाइए कि कोर्ट तो कल को मुझसे ये पूछ लेगी, वो पूछ लेगी। ये बड़ा कॉमन है आप लोगों के अंदर कि ये पूछ ले, कुछ नहीं पूछेगी कोर्ट। इनसे नहीं पूछती 498 झूठा लगाते वक्त, इनसे नहीं पूछती झूठा डीवी लगाते वक्त, इनसे नहीं पूछती झूठा 125 सीआरपीसी लगाते वक्त, झूठा आपके फादर पे 376 लगाते वक्त। चलता है ना केस, तो हर केस फाइल होता है, मगर आप जेन्युइन हैं क्योंकि वाकई आपके पास कुछ तो एविडेंस होंगे।
कि आप गए, लेट से आपने रिकॉर्डिंग कर ली, लेट से आपने मैसेज में बात कर ली, आपने व्हाट्सएप पे आपने अपनी वाइफ से जो चैट किया वो दिखा दिया, या फिर आपने कॉल पे जो बात की वो तो सब हो ही गया। जब आप वहाँ गए तो वहाँ पर क्या हुआ कि आपको धक्के देके निकाला गया, कुछ किया गया और आपका कोई संगी साथी था उसने इसकी रिकॉर्डिंग बना ली, तो आप कोर्ट को दिखा सकते हैं कि ना केवल मुझे मेरे बच्चे से मिलने दिया जा रहा बल्कि उसे छिपा लिया गया है, मुझे देखने नहीं दिया जा रहा, मुझे डर है कि उसके साथ कुछ गलत नहीं हो जाए, अनर्थ नहीं हो जाए, क्योंकि जो लोग मेरे साथ क्रूअल हैं वो बच्चे के साथ भी हो सकते हैं, तो जस्टिफिकेशन हो जाता है। इसलिए पहले आप हर चीज पे ना सवाल खड़ा करना बंद कीजिए, अपनी पत्नियों से सीखिए वो कितना ब्लंट और गंदे तरीके से आप पे वार करती हैं, सोचती भी नहीं है कि रिश्ता खराब होगा या मेरा क्या होगा। देखिए कोई झूठा केस नहीं लड़ने जा रहे हैं जिसमें आपको सोचना पड़ेगा मेरी बीवी की तरह कि मैं 498 लगा दूंगा या मैं डीवी लगा दूंगा। अगर आप अपनी बीवी की जगह जाके खड़े होकर देख रहे हैं तो, तो वो लड़की उसको तो फायदा मिलता है, मुझे नहीं, मुझे कहीं ऐसा नहीं हो, मुझे जेल हो जाएगी, मुझे देखिए हैबियस कॉर्पस सिंपल चीज़ है, इसमें दो ही चीज़ है, ये बेसिकली क्या है, ऑर्डर होता है। तो इसके अंदर यह है कि अगर आप जस्टिफाई नहीं कर पा रहे हैं कोर्ट में तो ऐसा नहीं है कि आप पे कोई झूठे केस का उल्टा कोई आ जाएगा। तो पहले मैं आपको इस बात के लिए तैयार कर दूं। अब क्या हुआ कि वहां पर जब आपकी वाइफ जो है वहां पर बच्चे को लेके उसे उपस्थित होना ही पड़ेगा। अगर वो उपस्थित नहीं होती है तो सीधे सर्च वारंट निकलता है, और अगर उसके बाद भी आपका बच्चा और पत्नी नहीं मिलते हैं तो अरेस्ट वारंट निकलता है, सीधे पुलिस वाले आकर लेके आते हैं आपके बच्चे को कोर्ट के अंदर। मतलब इसमें कोई रेमेडी है ही नहीं, इसमें कोई राहत है ही नहीं कि अगर आप सोच रहे हैं कि नहीं ऐसा होगा कि वो तो मना कर देगी सेक्शन 9 की तरह, ऐसा होगा कि वो तो अपनी मर्जी चलाएगी, नहीं साहब, यहां स्वतंत्रता खत्म है। क्योंकि बंदी प्रत्यक्षीकरण का मतलब यह है कि कोर्ट को यह जानना ही नहीं है, कोर्ट को यह जानना ही नहीं है कि बच्चा मां के पास सुखी है, सलामत है या कुछ भी। अगर फादर कंप्लेन कर रहा है तो उतना ही स्ट्रांग रिलेशनशिप आपका माना जाता है जितना स्ट्रांग आपकी वाइफ का माना जाता है बच्चे के साथ। तो कोर्ट ये मानती है कि वाकई कोई पेन हुआ है इसलिए यहां पर आए। तो इसके अंदर पहले दिमाग नहीं लगाती कोर्ट, ये तो बाद में लगाती है। और अगर मान लीजिए पत्नी कह देती नहीं साहब इन्होंने ही मुझे बच्चा दिया था, वो किया था, तो वो सब बातें बाद में हैं। कोर्ट को इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपने लगाया और उसके बाद वो चीज हो जाती है। अब होता क्या है कि वहां पर जनरली क्या है कि प्रैक्टिस इसी तरह की है कि जो पत्नी है वो वहां कर कुछ भी उल्टा सीधा बयान देगी जो कि उनके वकील साहब उनको सिखा के लाएंगे, तो उस सूरत में क्या होगा कि वो बड़ी आसानी से कह देगी कि साहब ये तो बच्चा मेरे पास है, बड़े आराम से है और मैं ही अपने पास बच्चा रखूंगी, मैं इनको नहीं दूंगी, कोई बात नहीं, वो यही कहेगी ना ज्यादा से ज्यादा। वहां पर आपको अपने विजिटेशन की एप्लीकेशन तैयार रखनी है, तो हाथों हाथ अपने विजिटेशन की एप्लीकेशन मूव कर दीजिए, जिसके अंदर आप जितना ज्यादा मैक्सिमम हो सकता है विजिटेशन मांग लीजिए, जो कि नियर बाय शेयरिंग कस्टडी जैसा ही हो जाए। तो आप पूरा भरपूर टाइम लगाइए अपनी विजिटेशन की एप्लीकेशन में। और मैं पहले भी पेशकश रख चुका हूं एक वीडियो के अंदर कि अगर आपको दिक्कत आती है अपनी एक स्ट्रांग विजिटेशन की एप्लीकेशन बनाने में तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। एक फॉर्मेट हम लोग प्रोवाइड कराते हैं, वो आप हमसे वहां से मैसेज करके प्राप्त कर सकते हैं।
दोस्तों, ये एक ऐसा कंटेंट मैं आपको बता रहा हूं, ये एक ऐसी चीज ऐसी बता रहा हूं जिसमें सबसे जरूरी चीज आपको विजिटेशन मिल जाएगा। देखिए, चाइल्ड कस्टडी का केस जो लोग लड़ रहे हैं, प्लीज आज कमेंट सेक्शन में यूं ही सूखे मत जाइएगा, अपने भाइयों के एक्सपीरियंस के लिए आज कमेंट सेक्शन में आकर बता के जाइए कि क्या कोई राहत मिली, नहीं मिली ना। आप भी जो लोग चाइल्ड कस्टडी का केस लड़ रहे हैं वो भी इस तरह की चीज कर सकते हैं। मैं आपको लिटरली बता रहा हूं कि इसका जो बेनिफिट आता है चाइल्ड कस्टडी के केस में वो उससे पहले नहीं आता। अच्छा, ये आप जानते नहीं है इसका मतलब क्या है। इसका मतलब है कि कोर्ट को रियल में, चाहे यहां से आप बाद में ऑर्डर करा के चले जाएं, वाइफ आपको बच्चा नहीं दे और आप चले गए, पर विजिटेशन चार्जेस जो हैं वो आपकी वाइफ पे चार्ज कर देगी, विजिटेशन राइट्स आपको दिला देगी। तो इसका बेनिफिट आपको यही होगा कि आप जब भी लोअर कोर्ट में वापस कस्टडी का केस डालने जाएंगे तो ये पेन दिखेगा आपका कि आप अपने बच्चे के लिए कितना तड़पे हैं। ये जोश दिखेगा आपका कि आपने पहले एक्टिविटी की कि आप अपने बच्चे को देखने मिलने गए, नहीं मिलने दिया गया, फिर आपने हैबियस कॉर्पस लगाया, फिर तो ये कंसिडरेशन लेती है लोअर कोर्ट भी, फिर इसको इतना इजीली नहीं लेगी कस्टडी के केस में। कस्टडी के केस के लिए एक और चीज बता देता हूं, जितने बेवकूफ आपको ये बोल रहे हैं कि साहब कस्टडी के केस में मदर को ही कस्टडी मिलती है, लड़की की कस्टडी तो मदर को ही मिलेगी, यहां से पूरा का पूरा कचरा बाहर निकाल के फेंक दो, सुनना बंद कर दो उस आदमी की बात। वो आदमी आपको सरासर बेवकूफ बना रहा है, वो आपको लंबा लपेटेगा, अच्छी तरह से लिटाएगा 10-12 साल के लिए और लिटा लिटा के आपको मारेगा। वो आदमी आपके साथ चाइल्ड कस्टडी का केस नहीं लड़ रहा है, वो आपसे आपकी जेब से पैसा निकालने का केस लड़ रहा है। उस आदमी को आज ही स्विच कीजिए दोस्तों। मुद्दे की बात यह है कि चाइल्ड कस्टडी के केस में जैसे ही आप ये रेमेडी लेके जाते हैं तो आपको यूं यूं मिलता है रास्ता। आपको सोचने की ही जरूरत नहीं है कि आप इस रास्ते से आप जितना जल्दी चाइल्ड कस्टडी ले सकते हैं उतना चाइल्ड कस्टडी के केस में नहीं ले सकते। देखिए, ये लगभग उस हर, हर फादर की हालत है, आपको सिर्फ सबूत बनाना है प्रॉपर तरीके से। हर आदमी अपने बच्चे के लिए बकायदा इस केस को डाल सकता है, क्योंकि लगभग हर आदमी को, हर पिता को कहीं ना कहीं ये रेमेडी देखने को मिलेगी उसके केस के अंदर कि उसे नहीं मिलने दिया, उसके पास सबूत है, नहीं मिलने के लिए पत्नी मना कर रही है, या तो कह रही पापा ने मना कर दिया, मम्मी नहीं मिलने दे रही। वो कौन होते हैं भाई? वो होते कौन है? वो आपके बच्चे के कुछ नहीं है आपके होते हुए। आप नेचुरल गार्जियन हैं, तभी आपकी वाइफ आपसे बाकायदा बच्चे का मेंटेनेंस ले पाती है, वरना मेंटेनेंस किस अधिकार से ले रही है? एक और चीज बता देता हूं कि आज से अपने बच्चे का और वाइफ का मेंटेनेंस बंद कर दीजिए, एक आंदोलन बनाइए। जब तक विजिटेशन नहीं मिलेगा मैं मेरे बच्चे का मेंटेनेंस नहीं दूंगा, मुझे मेरे बच्चे से मिलवाया जाए, बल्कि नहीं दूंगा मत कहिए, मैं दूंगा, पर मुझे विजिटेशन पहले दिया, दिलाया जाए। आप अगर किसी भी स्टेज में हैं केस के, तो विजिटेशन अपने बच्चे का जरूरी नहीं है कि ये केस आप करें या ना करें, पर विजिटेशन अपने बच्चे का हर स्टेज पे मांग सकते हैं। 498 में मांग सकते हैं, सेक्शन 9 में मांग सकते हैं, तलाक में मांग सकते हैं, हर जगह मांग सकते हैं, हर जगह राइट है आपका। मतलब आप ये सोच रहे हैं कि मेरे को एक अलग से कस्टडी का केस डालना है, वो करना है, विजिटेशन हर जगह मांग सकते हैं, हर जगह कोहराम मचाइए। अगर दिल से अपने बच्चे को प्यार करते हैं तो आज हल्ला बोल दीजिए कोर्ट के अंदर जाके और दिखा दीजिए कि आप कितनी मोहब्बत करते हैं अपनी औलाद से। दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो ज्यादा से ज्यादा उन पिताओं को शेयर कीजिए जो तड़प रहे हैं, झुलस रहे हैं अपने बच्चे की विरह की आग के अंदर, उससे बिछड़ने की आग के अंदर, वो कोई फौरी राहत चाहते हैं तो उन्हें पहुंचाइए। और अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिएगा, कमेंट करके जाइए वो लोग जो आज भी चाइल्ड कस्टडी का केस लड़ रहे हैं और उन्हें राहत नहीं मिल रही है। और आप थोड़ा सा मेहरबानी कर दीजिए कि सब्सक्राइब करने के साथ साथ इसके ऊपर एक नोटिफिकेशन का बेल होता है, उसको ऑल के ऑप्शन पे दबा दीजिएगा। चाहे पहली बार आए हैं आप और मेरे वीडियोस लगातार देखते रहते हैं पर कंजूसी करते हैं कि ठीक है वीडियो में रेमेडी मिल गई, सब्सक्राइब करना क्या है सर, एक सेकंड लगता है सिर्फ, बैठे बैठे अभी दबा दीजिए। Thank you.